Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से ही होंगे। तो चलिए आज का वीडियो देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं सिर्फ हार्पिक से ही सारी सफाई आपको बताने वाली हूँ, किस तरीके से सिर्फ हार्पिक का यूज़ करके आप कितनी सारी चीज़ों को साफ़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम यहाँ पे ये कपड़े धोने का ब्रश साफ़ कर रहे हैं, हार्पिक डाल के हमने इसे आधा घंटे के लिए ऐसे छोड़ देना है। अभी आधे घंटे के बाद हम इसको साफ़ करेंगे। क्या होता है, जब भी हम अपने कपड़े धोने का ब्रश हमेशा अपने कपड़ों को क्लीन करने के लिए यूज़ करते हैं, तो जितने भी कपड़ों के जो रेशे होते हैं या उनकी जो गंदगी होती है, सारी ब्रश के अंदर चली जाती है और उसी के अंदर जमा होकर रह जाती है, जिससे ये धीरे धीरे अंदर से बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। मैं इसे हमेशा ही ऐसे ही हार्पिक से क्लीन करती रहती हूँ, तो मेरा ब्रश हमेशा ही ऐसे ही साफ़ बना रहता है। अभी आप देखिएगा कि मैंने इसे अभी पंद्रह दिन से साफ़ नहीं किया है, सिर्फ आपको वीडियो बनाने के लिए कि मैं आपको दिखा सकूँ कि इस ब्रश के अंदर कितनी गंदगी जमा हो जाती है। अगर आप अपने कपड़े धोने का ब्रश इस तरीके से साफ़ नहीं करते हैं, अभी आप हार्पिक से इसी तरीके से साफ़ करके देखिएगा और आप देखेंगे कि उसके अंदर से कितनी ज़्यादा गंदगी निकलेगी। अगर हम कपड़े धोने का ब्रश को अच्छे से क्लीन करके नहीं रखेंगे तो हमारे कपड़े भी हाइजीनिक तरीके से क्लीन नहीं होंगे। अभी क्या करना है, ये देखिए आधे घंटे के लिए हमने इसे छोड़ दिया था। अभी इसके ऊपर हमें क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और नीचे हमें ठोकते जाना है। ये देखिए ऐसे इस तरीके से जो कपड़ों के रेसे होते हैं या जो भी गंदगी होती है, हम इसे धीरे धीरे इसमें पानी डालते जाएंगे, हल्का हल्का नीचे रफ करेंगे फर्श के ऊपर और इस तरीके से ठोकता जाना है। आपको इस तरीके से ठोकते जाना है। तो इसके अंदर क्या होता है, हमने हार्पिक आधा घंटा डाल के इसमें छोड़ दिया था। इसके अंदर जितनी भी गंदगी लगी होती है ना, हार्पिक इसे पूरी तरीके से काट देता है। जो भी गंदगी इसके अंदर चिपकी हुई है उसे पूरी तरीके से निकाल देता है। तो अभी सिर्फ आपको इस तरीके से ठोकते जाना है। और देखिए अब मैंने इसे थोड़ा ही ठोका है, ऊपर आप देख रहे हैं कितनी सारी गंदगी निकल कर आ गई है। जितनी भी इसके अंदर गंदगी जमी हुई थी या जितनी भी रेसे वगैरह लगे हुए थे वो ऊपर निकल के आ जाएंगे। फिर इसे हाथ से आप निकाल लीजिए, पूरी अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा आपका ब्रश। आप इस तरीके से अपना ब्रश को ज़रूर क्लीन कीजिए। आप खुद देखेंगे जिस ब्रश को आपने कभी क्लीन नहीं किया था उसमें तो काफ़ी सारी गंदगी निकलने वाली है। बस आपको जब तक इसमें से गंदगी निकलना ख़त्म ना हो जाए, आपको इस तरीके से ठोकते जाना है और इसे निकालते जाना है। और अगर आपको लगे कि इसमें नीचे जो सरफेस होता है प्लास्टिक का इसमें, तो अगर लगे कि उसमें गंदगी जमी हुई है तो उसे सीख की हेल्प से, कोई भी एक सीख ले लीजिए, उसकी हेल्प से इस तरीके से आप उसे साफ़ कर सकते हैं। हार्पिक वैसे पूरी तरीके से इसकी गंदगी काट देता है, आपको सीख डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन कहीं कहीं कोने में गंदगी लगी रह जाती है तो आप इस तरीके से सीख की हेल्प से उसे क्लीन कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो अगर आपने अपने ब्रश को कभी क्लीन नहीं किया हो तो अब आप ज़रूर क्लीन करके देखिएगा इसी तरीके से, और आप देखेंगे कितनी सारी गंदगी उसमें निकलेगी आपकी। अभी देखिए मैं इसी तरीके से मैंने इसे ठोक ठोक के अच्छे से साफ़ कर लिया है और मैं आपको दिखाती हूँ कि नीचे का सरफेस जो काला नज़र आ रहा था पहले, अब बिल्कुल से साफ़ नज़र आएगा।
तो अभी इस तरीके से हम पानी डाल के इसे अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। अब देखिए मेरा ब्रश बिल्कुल से क्लीन हो चुका है। अभी आप अंदर का सरफेस देख सकते हो कितना साफ़ नज़र आ रहा है। जैसे कि हम नया ब्रश कोई भी लेके आते हैं ना, तो उस तरीके से आपका ये ब्रश अब होने वाला है। ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा ये आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड, जब भी हम अपने घर में कोई भी बर्तन यूज़ करते हैं, बाल्टी या मग वगैरह, पानी खारा होने की वजह से आपने देखा ही होगा कि हर पंद्रह बीस दिन में उसमें खारे पानी के इस तरीके से दाग बन जाते हैं और बहुत ही वो गंदे लगते हैं देखने में, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। और अगर हम इसको नॉर्मली साबुन से अगर रगड़ के अगर साफ़ करेंगे ना तो हमारी काफ़ी सारी मेहनत ही चली जाती है और फिर भी ये इतने अच्छे से क्लीन नहीं होती। लेकिन अगर आप साबुन की जगह हार्पिक यूज़ करेंगे तो देखिए चुटकियों में आपकी ये बाल्टी और मग्गा साफ़ होने वाले हैं बिना किसी ज़्यादा मेहनत के। तो पहले मैं क्या करती हूँ, इन बाल्टी के ऊपर मग के ऊपर इस तरीके से हमें हार्पिक लगा देना है और अभी हम अच्छे से पूरे में से फैला देंगे। जब आप हार्पिक से अपने घर के बर्तन को या बाल्टी को या मग को इस तरीके से क्लीन करेंगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाए कि आपकी मेहनत भी काफ़ी सारी बच जाती है, टाइम भी काफ़ी सारा बच जाता है और चुटकियों में ये क्लीन भी हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे कि आप मार्केट से अभी ही लेके आए हो, इतनी अच्छी से ये सफाई देता है। आप एक हार्पिक को अलग ही यूज़ करिए, टॉयलेट वाला यूज़ मत करिए, टॉयलेट का आप अलग रख लीजिए और जो घर के बाकी कामों में हम यूज़ करते हैं वो वाला आप अलग से रख लीजिए। आप यहाँ पे हाथों में ग्लव्स ज़रूर पहन लीजिएगा। मुझे ये कोई प्रॉब्लम नहीं होती इससे, तो मैं ऐसे ही क्लीन कर लेती हूँ। लेकिन हार्पिक काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है केमिकल इसमें, तो काफ़ी लोगों को उससे इन्फेक्शन भी हो सकता है हाथों का। तो आप जब भी इस तरीके से क्लीन करें ना तो हाथों में ग्लव्स ज़रूर पहन लें ताकि आपके हाथों में कोई भी इन्फेक्शन ना हो। तो अभी आप खुद देखिए, मैंने इसी ब्रश से, जो ब्रश मैंने पहले क्लीन किया था उसी से मैंने इसे हल्के हल्के हाथों से रफ़ कर लिया और देखिए चुटकियों में बाल्टी कितने अच्छे से क्लीन हो गई, आपको दिख रहा होगा। हार्पिक में काफ़ी हार्ड केमिकल होता है तो ये क्लीन का काम बहुत अच्छे से करता है। ये देखिए जितनी भी जितनी गंदी बाल्टी हो आपकी, मग हो आपका, आप चुटकियों में से क्लीन कर पाएंगे, आपको उसको रखना भी नहीं पड़ेगा, घंटों साबुन से रगड़ना भी नहीं पड़ेगा। इसमें हमारा काफ़ी सारी मेहनत लग जाती है। देखिए कितनी अच्छे से क्लीन हो गया, भका भक एकदम वाइट सफ़ेद चमक रहा है। देखने में भी ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल आप कह ही नहीं सकते कि ये महीनों से गंदी पड़ी हुई थी बाल्टी। आप जब इससे क्लीन करेंगे और बहुत ही सारी मेहनत आपकी ये बचा लेता है। ये देखिए कितने अच्छे से क्लीन हो गई बाल्टी, आप कह ही नहीं सकते, कोई देख के कह नहीं सकता इसमें काफ़ी जिद्दी से जिद्दी दाग लगे हुए थे, तो कितने अच्छे से क्लीन हो गए। इसी तरीके से अभी हमें मग है जो हमारा, वो हम साफ़ कर लेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो तो थोड़ा थोड़ा पार्ट हमने कट करके आपको दिखाया है ताकि आपके भी यहाँ पे काम हो जाए और आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट ना जाए। तो इस तरीके से हमने मग्गे को भी अच्छे से ब्रश से इसी तरीके से घिस लेना है और ये देखिए ये भी चुटकियों में कितने अच्छे से क्लीन हो जाएगा, बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। जितने भी इसमें जिद्दी दाग लगे हुए थे सारे अच्छे से क्लीन होने वाले हैं।
तो मग्गे में हमें हमेशा जब भी हम पानी वगैरह में डला रहता है ना तो उसमें काफ़ी सारी चिकनाई जम जाती है या फिर इसमें ऐसे पानी के दाग लग जाते हैं और फिर चिकना चिकना हो जाता है। ख़ास तौर पर जो उसका पकड़ने का हैंडल होता है उसके अंदर ज़्यादा काफ़ी गंदगी जम जाती है। तो आप इसी तरीके से हार्पिक से इसे चुटकियों में क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए कितनी सारी इसमें गंदगी लगी हुई है जहाँ पकड़ने का हैंडल होता है ना उसमें, तो इससे आप बहुत आसानी से क्लीन कर पाएंगे। तो इसी तरीके से मेरा जो दूसरा वाला मग्गा था उसको भी हमने इसी तरह हार्पिक से क्लीन कर लिया और ये भी बहुत ही अच्छे से चमक चुका है बिना ज़्यादा मेहनत किए। तो I hope आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, आपकी काफ़ी सारे मेहनत बचा सकता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जब भी हम घर में सुबह तवे पे नाश्ता वगैरह बनाते हैं, काफ़ी सारे पराठे बनाने के बाद हमारे तवे की हालत है जो इस तरीके से पूरी ख़राब हो जाती है और अगर हम इसे साबुन से साफ़ करने बैठेंगे काफ़ी सारे मेहनत हमारी इसमें चली जाती है और बहुत ही सारा हमारा समय भी चला जाता है। तो इसको भी आज हम चुटकियों में क्लीन करने वाले हैं, किस तरीके से चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर गैस को चालू कर लेना है, तवे को कर लेना है गर्म और इसमें हम डालेंगे दो चुटकी के करीब सिट्रिक एसिड, नींबू का सत्व जिसे कहते हैं हम, वो डाला है हमने इसमें। अगर आपके पास ना हो तो आप इसकी जगह नमक भी यूज़ कर सकते हैं, आप इमली भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी खटाई यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अमचूर का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हमने क्या किया, नींबू को आधा काट के आधा पीस ले लिया और तवे को हमने गर्म ही रखा है, गैस चालू है, लो फ्लेम पर रखा है और तवे को अच्छे से गर्म करने के बाद आप फ्लेम को बंद कर सकते हैं और फिर हमें एक फॉक की हेल्प से इस तरीके से सारे तवे को हम रगड़ते जाएंगे। उसमें जो पानी डाला है उस पानी को फैलाते जाएंगे और जहाँ पे भी हमारे ये कालापन है, दाग लगे हैं तवे में, उसको ऐसे क्लीन करते जाएंगे। तो इससे आपकी काफ़ी सारी मेहनत भी बचने वाली है। अगर इस तवे को आप साबुन से क्लीन करने बैठते तो आपको घंटों इसे घिसना पड़ता, तब जाके आप इतनी अच्छे से इसे क्लीन कर पाते। आपकी काफ़ी सारी मेहनत भी चली जाती, आपको काफ़ी सारा टाइम भी इसमें वेस्ट हो जाता। तो इस तरीके से अगर आप क्लीन करके देखेंगे तो कब तवा काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका था, इसलिए आप फॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी चम्मच या चाकू में नींबू को फंसा के फिर इसको रगड़ सकते हैं। अभी मैंने थोड़ा सा जूना लिया है और गूंजे से हम इसे इस तरीके से रगड़ देंगे तो ये बहुत ही जल्दी क्लीन हो जाएगा। जो भी इसमें जितनी दाग लगे हैं उनके ऊपर थोड़ा सा रगड़ेंगे तो वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तवा अच्छे से गर्म हो चुका है तो अभी हम इसे नीचे उतार कर क्लीन कर लेते हैं। तो गैस पे इसे रगड़ने में दिक्कत हो रही थी, इसलिए मैंने इसे नीचे रख लिया। आप भी इस तरीके से नीचे उतार क्लीन कर सकते हैं, बस तवा आपका गर्म होना चाहिए। फिर हमने जो नींबू का छिलका था उसको भी इस पर रख लिया है और फिर इस तरीके से गूंजे के साथ इसे हमें रगड़ लेना है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारा तवा क्लीन होता जा रहा है और जितना भी इसका कालापन था बहुत ही अच्छे से ख़त्म होता जा रहा है। अगर आप इस तवे को साबुन से या किसी भी मट्टी वगैरह से भी साफ़ करते ना तो इतनी अच्छे से सफाई नहीं कर पाते जितना कि हमने इस तरीके से इसे क्लीन किया है। अभी मैं एक बार पानी से इसे धो लेती हूँ, हल्का सा साबुन लगाएंगे और इसे पूरे तरीके से हम क्लीन कर लेंगे।
तो इस तरीके से आप लोहे के जितने भी बर्तन होते हैं उन्हें क्लीन कर सकते हैं, कोई भी खटाई यूज़ करके। बहुत ही अच्छे से ये कालेपन को ख़त्म कर देता है। बस आपको उसे धोने के बाद अच्छे से सूखे कपड़े से पोंछ के रखना है, क्योंकि लोहे के बर्तन को अगर हम यूँ गीले छोड़ दें ना तो उनमें जंग लगने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो आप इसको सूखे कपड़े से पोंछ के ज़रूर रखें। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आखिर अक्सर ही जो भी हम खाना बनाने में बर्तन यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा गैस पे यूज़ होते होते इस पर काफ़ी सारे पीछे गंदगी इस तरीके से जमा हो जाती है और ये पीछे का जो सरफेस होता है काफ़ी ख़राब हो जाता है। तो इसे हम हार्पिक से साफ़ करने वाले हैं और देखिए आप मिनटों में कितने अच्छे से इसे क्लीन कर पाएंगे, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। जो भी हम जिन बर्तनों को खाना बनाने में यूज़ करते हैं आपको उसके अंदर हार्पिक बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो इस पर हमें पीछे की तरफ अच्छे से हार्पिक लगा देना है, उसको ऐसे ही पंद्रह मिनट के लिए हमें छोड़ देना है। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे क्लीन करेंगे ताकि इसमें जितनी भी गंदगी अच्छे से साफ़। तो अभी हमने निकाले हैं यहाँ गैस के बर्नर। गैस पे काफ़ी सारा हम काम करते हैं दिन भर में, कभी चाय उफना जाती है, कभी कभी ऐसा होता है गैस पे दूध उफना जाता है और फिर नीचे आके बर्नर में ये सारा जम जाता है और बहुत ही बुरी कंडीशन हो जाती है नीचे वाले बर्नर की। तो इसको भी हम हार्पिक से क्लीन करने वाले हैं, वो बहुत ही अच्छे से नीचे के बर्नर को क्लीन कर देता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मेरे बर्नर हमेशा मैं इससे क्लीन करती रहती हूँ तो ज़्यादा गंदे नहीं रहते हैं। आप खुद देखिएगा आपके बर्नर काफ़ी सारे गंदे हो चुके होंगे अगर आप इस तरीके से उसे क्लीन नहीं करते होंगे। अगर आप करते भी होंगे साबुन वगैरह लगा के तो बहुत सारी मेहनत लग जाती है, बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ टाइम भी चला जाता है। तो पहले हम क्या करेंगे, हार्पिक को उसके ऊपर डालेंगे और फिर इसे अच्छे से फैला देंगे। जहाँ पे भी ये जितनी दाग लगे हुए हैं ना उसके ऊपर फैला के हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हमें इसे क्लीन करना है ताकि इसमें जितनी भी गंदगी रखी लगी है ना हार्पिक उसे अच्छे से काट दे। तो पहले हम यहाँ कुकर का नीचे का हिस्सा साफ़ कर लेते हैं। पंद्रह मिनट छोड़ने के बाद अब हमें इसे अच्छे से रफ़ करना है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे वायर ब्रश होता है ना, जो तार लगे रहते हैं नीचे, मैं उससे क्लीन कर रही हूँ ताकि इसमें जो नीचे डिज़ाइन बनी होती है ना लाइनिंग वाली, उसके अंदर गंदगी चिपक जाती है, वो अच्छे से क्लीन नहीं होती है। तो वायर ब्रश से ये बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल जो ब्रश होता है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से हमारे पास खाने वाले जितने भी खाना पकाने वाले बर्तन होते हैं ना, नीचे की तरह जिस तरह से चिकनाई जम जाती है और बहुत ही स्टिक तरीके से चिपक जाती है, क्लीन नहीं होती, तो आप इस तरीके से हार्पिक से उसे क्लीन कर सकते हैं। हार्पिक आपको टॉयलेट वाला यूज़ नहीं करना है, एक अलग से हार्पिक आप नॉर्मली जो हम घर की और सफाई करते हैं उसमें यूज़ करते हैं, उसके लिए आप अलग से रखें। अभी हमें नॉर्मली इसे साबुन से वॉश कर लेना है। साबुन से ज़रूर क्लीन करिएगा, हार्पिक से केवल क्लीन करके नहीं छोड़ना है। थोड़ा सा साबुन लगाया और फिर हमें इसे अच्छे से धो लेना है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से क्लीन हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स देखिए नीचे का जो कुकर का हिस्सा था कितना काला हो चुका था, बहुत ज़्यादा काला लग रहा था, देखने में गंदा लग रहा था, बहुत ही अच्छे से चमक चुका है। तो है ना बहुत बढ़िया आइडिया। तो चलिए इसी तरीके से अभी हम गैस के नीचे के बर्नर भी क्लीन कर लेते हैं। गूंजे की हेल्प से या ब्रश की हेल्प से आपको इसी तरीके से इसे रगड़ रगड़ साफ़ कर लेना है। इसके अंदर जितने भी खाने के दाग जमे हुए हैं, काली परत जम जाती है, बहुत ही ज़िद्दी हो जाती है, तो आप बहुत ही अच्छे से इसे क्लीन कर पाएंगे। और जो पहले गैस का बर्नर कभी-कभी क्या होता है ना, काफ़ी सारी खाने की गंदगी जमा हो जाने की वजह से ये अच्छे से काम नहीं करता है, गैस भी अच्छे से हमारा जो लो होती है उसकी निकलती है वो भी अच्छे से नहीं निकलती है। तो आप अगर इस तरीके से क्लीन कर लेंगे इन बर्नर को तो जो आपकी गैस जो परेशान करती है, जैसे कि खाना बनाते समय अच्छे से लो नहीं निकलती है, धीमी जलती है, तो आप इस तरीके से क्लीन करेंगे तो सारी इसमें जितनी भी खाने की परत जमी हुई है वो सारी निकल जाएगी। आपको देखिएगा, ये देखिए मैं यहाँ पे इसको अंदर ब्रश डाल के इसमें के अंदर भी जो खाने की परत जम जाती है ना, काला काला हो जाता है, वो भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। और जब आप इस तरीके से क्लीन करने के बाद गैस को यूज़ करते हैं ना हम, तो बहुत ही अच्छे से उसमें से लो निकलती है और जो धीमी धीमी जल रही होती है ना वो बहुत अच्छे से फिर तेज़ उसकी लो हो जाती है। तो अभी हमें इसे बस साबुन से धो लेना है। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं कितने अच्छे से चमचमा चुके हैं हमारे ये गैस के बर्नर, जो पहले काफ़ी ज़्यादा गंदे थे, इनमें काफ़ी सारा खाना जम चुका था। तो इस तरीके से आप भी इन्हें बहुत ही ईजीली क्लीन कर सकते हैं मिनटों में, बिना ज़्यादा मेहनत किए, बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। सो फ्रेंड्स है ना बढ़िया वाला आइडिया। और ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक क्लीन हो जाते हैं, तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। बस आपको यहाँ पर एक बात याद रखना है, सादा पानी से अच्छे से क्लीन कर लेना है ताकि इसमें हार्पिक बिल्कुल भी लगा ना रहे, और साबुन से भी फिर एक बार क्लीन करना है। और फिर आपको उसको धूप में अच्छे से सुखा कर फिर यूज़ करना है। तो आपको उसको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपका गैस भी चमचमाता नज़र आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आया हो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।